हलो दोस्तों नमस्का स्वागत आपका अमार यूट्व चैनल गार्डन ग्लोरी पर तो दोस्त आप देख रहे हैं कोलियस और यह हमने कोली से कटिंग लगाई थी एक मिना पहले तो आज हम इसे चेक करेंगे किसमें कितनी रूट बनी है क्या यह कटिंग टांस्प्लैंट के बीर्ण पननडी कहले तयार है तो अभी Courtney के कि हम्ने चेक लगाई थी कि और यह सक通 बस्ते को मदर प्लांट अ इस मदर प्लांट यह मने वंने कटिंग ली थी और एक मिसमें लाई था कि मैं है तो आच चेक करेंगे सर केश में किसी कर्या कंदिशन ही। किया यह तयार हो चुकी है कि इसम रूट बन चुकी है। कि और देखते हैं का दोस्तों एसमें गंढे से निकाले से और प्लांट को अलल अलार लेते हैं कि देखाते हैं आप कर लिया है यह सभी प्लांट्स को निकाल लिया कटिंग को निकाल लिया है तो आप देखिए कितनी बहतरी जड़े वनी है कितनी बहतरी रूटिंग हुए इसमें अब यह बहुत अच्छा रेल्ट है तो हम दोस्तों बताएंगे जब कटें हमने कैसे लीती और इसके लिए भी लेट से एदम नॉन यूज वाला बिलेट होना चाहिए उससे 45 डिगरी में में कटिंग काटी थी 40 वर्टी कटिंग काटने के बाद एलुबरा एक फंगी साइड़े काम करता है एलुबरा में के जूस में भीगोकर एलो पर एक जूस में बिगोकर और हमने यह गमले में साथा खेद की निट्टी लेगी गर्डन स्वाइल में डारेट ना उसमें कोई ख़ाद मिलाया था ना कोई फंगी मिलाया था डार यहां पर आपने खेद मिट्टी में ही जाडन स्वाइल में ही कि फोटिवाइड डिग्री में कटिंग काट कर एलोगरा जूस में भीगो कर इसको में लगाया था और उसका एक महने वाद रियल्ट है लोग कितने ची बहत्री इसमें रूटिंग आई है और देखवार करने के दोस्तों सिर्फ इसमें और इसकी स्वाइल में को मोश्ट रखा यानिकी स्वाइल में कभी भी हमने सूखनी नहीं दी हमेशा इसमें थोड़ा गीलापन हमेशा बना कर रखा और यह उसी का रिएल्ट है कि आज इसमें भैतिर रूटिंग हुए है और हम इसमें आज ट्रांस्प्लांट करेंगे कि मुझे दोस्तों ट्रांस्प्लांट के लिए हमने जो सूल मिक्स रिश्यू लिया है इसमें दो हिस्सां अमने गार्डन सो लिए यह वाली दो हिस्ता गार्डन मिट्टी है एक हिस्ता इसमें गाय का घोबर सड़ा हुआ और इसमें लग बीस ग्राम हमें लिए 20 ग्रांब होने लिए इसमें नीम केक नीम खली यह तीनों को मिलाने के बाद हम आप देख रहे हैं आपको यह सीडलिंग एक कटिंग लगाने के छोटे चार इंची के पॉट है अब इसमें हम ट्रैंस प्लाट करेंगे तो दोस्तों हमने यह पॉट में चार इंची के पॉट ह सब्सक्राइब करेंगे इसको लगा देना है इसकी जड़े ना डेमेज ने हो पाएं इसकी यह साफ धानी है है कि झेड़े डेमेज ने होने पाएं इस गारे हम अ gallery लगा आपको देखाते है इसदोस्तों मेत्वा दूस्तों हिया इसभी पॉट में कटिंग लगा दिये और रहे हो सभी अ में कटिं लगा दिए अब कटिंग लगाने पानी डेने के बारत है तो में इसा करकर में पानी दे रहेंगे और कम सकम एक हफ्ते के लिए इसको सेडिंग एरिया में लखना है तो दोस्ता आज आपने देखा कोलियस की कटिंग और उसको टांस्प्लांट करना ने कटिंग आपको निकाल के दिखाई आपने बहुत अच्छे समें ग्रोथ हुई है उसमें अच्छी से कि मिट्टों साधा मिट्टी में कोलियस के जो मदर प्लांट है उससे मनें 48 डिग्री में कटिंग काटने के बाद और एलो बेरा के जूस में भूखो के लगा दे थी और जब इसको ट्रैंस्प्लांट किया है तो हमने आपको दगाया जो दोस्ता इसमें मिट्टी लेनी गया का गोबल लेना है और थोड़ा सा इसमें लेना फंगी साइट के लिए और गनिक नीम केक दोस्तों आप भी ट्राइक किजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाग किजिए शेयर किजिए और हमाई चैनल ना है इसे सबसर किजिए और कुछ भी सब्सक्राइब किजिए थेंक यू थेंक फॉर बाचिंग